नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। तो दोस्तों, इसमें हम बात करने वाले हैं उत्तराखंड कनिष्ठ सहायक की सैलरी कितनी मिलती है, यूके ट्रिपल एस कनिष्ठ सहायक की दोस्तों सैलरी कितनी मिलती है, वो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। अगर दोस्तों आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों इसके अलावा अगर आपने उत्तराखंड पुलिस दरोगा की सैलरी कितनी मिलती है, कांस्टेबल की सैलरी कितनी मिलती है, बाकी सब कुछ आपको और भी पटवारी के बारे में बताया हुआ है, सभी के बारे में दोस्तों एक जॉब प्रोफाइल करके एक प्लेलिस्ट है, वहाँ पर जाइएगा और वहाँ आपको दोस्तों सभी आप आसानी से देख सकते हैं क्या-क्या योग्यता है, कैसे आप बन सकते हैं जो नए अभ्यर्थी हैं। तो ज़रूर से दोस्तों जॉब प्रोफाइल प्लेलिस्ट है, वहाँ से आप देख लीजिएगा। और कुछ दिन पहले ही मैंने आपको पुलिस कांस्टेबल की सैलरी के बारे में बताया था। दोस्तों उत्तराखंड में कनिष्ठ सहायक ही एक ऐसी भर्ती है जिसकी सबसे ज़्यादा दोस्तों भर्ती निकलती है और जब कोई एग्ज़ाम उत्तराखंड में नहीं होता है तो कनिष्ठ सहायक का एग्ज़ाम आपको देखने को मिलता है, भले ही कम पदों पर हो, लेकिन कनिष्ठ सहायक की भर्ती दोस्तों सबसे ज़्यादा उत्तराखंड में आने वाली भर्तियों में से एक है और इसके पद निकलते रहते हैं। योग्यता इसमें बारहवीं पास मांगी जाती है, बारहवीं पास होना चाहिए और कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होता है इसमें, वो भी अभी आपको मैं दिखाऊंगा। अठारह से लेकर बयालीस साल तक आयु सीमा इसमें रहती है। आजकल तो एक वर्ष की छूट दी जा रही है तो तैंतालीस साल तक इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो ये अठारह से लेकर बयालीस साल तक इसमें आयु सीमा रहती है। बाकी अच्छे अच्छे विभाग होते हैं, जैसे वन विभाग है, ग्राम्य विकास है, जो भी विभाग आप जहाँ भी देखते हैं, कहीं आप जाएँ तो वहाँ जो बाबू दिखते हैं आपको, वो सब यही कनिष्ठ सहायक ही होते हैं। जो भी सभी विभाग दे रखे हैं, देखिए दोस्तों जिलाधिकारी के यहाँ आपकी पोस्टिंग लग सकती है, कहीं भी दोस्तों आपकी इसमें पोस्टिंग लग सकती है। तो इतने अच्छे मुख्य निर्वाचन अधिकारी के यहाँ आपकी जॉब लग सकती है। तो कहीं भी ग्रामीण निर्माण विभाग और बाकी बहुत अच्छी अच्छी जगह होती है इसमें। और संडे जो होता है दोस्तों छुट्टी, संडे को छुट्टी रहती है जैसे, और भी जो गजेटेड छुट्टियाँ होती हैं वो छुट्टी रहती हैं। अगर आप आगे की तैयारी करना चाहते हैं वो भी बेस्ट है। और ऑफिस में ही आपको रहना होता है, कहीं गाँव में आपको इसमें जाना नहीं होता है, ऑफिस में ही आपको रहना होता है दस से लेकर चार बजे पाँच बजे तक। और कभी-कभी हो सकता है कि जब ज़्यादा काम हो तो आपको छः सात बजे तक भी वहाँ पर रुकना पड़ सकता है। तो ये होता ही है, कभी-कभी होता है। लोक सूचना एवं लोक संपर्क विभाग, यहाँ भी आपको जॉब लग सकती है। पर्यटन विकास परिषद, यहाँ भी आपकी जॉब लग सकती है। तो कहीं भी समाज कल्याण विभाग में आप कनिष्ठ सहायक बन सकते हैं। तो बहुत अच्छे अच्छे पोस्ट होते हैं, बहुत अच्छी अच्छी जगह होती है और आपको शहर में ही रहना होता है। तो क्या क्या मिलता है सब कुछ आप ये आपको बताऊंगा, पूरी सैलरी स्लिप दिखाऊंगा। अब अलग अलग के लिए दोस्तों, जैसे कनिष्ठ सहायक के लिए यहाँ पर दिया हुआ है, ये देखिए जो विज्ञप्ति में लिखा रहता है, कनिष्ठ सहायक, कनिष्ठ सहायक सह डाटा एंट्री ऑपरेटर वेतनमान इक्कीस हज़ार सात सौ से उनसत्तर उनसत्तर हज़ार एक सौ लेवल थ्री की जॉब दोस्तों रहती है, दो हज़ार रुपये इसका ग्रेड पे रहता है। और बाकी दोस्तों आपको इसके लिए पहले पेपर पास करना होता है, उसके बाद आपको एक टाइपिंग टेस्ट पास करना होता है। अगर आपने टाइपिंग पास नहीं की तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। चार हज़ार की डिप्रेशन मांगी जाती है, लगभग कि आपकी अगर पंद्रह सोलह से ज़्यादा स्पीड आ रही है तो आप आसानी से पास कर ले जाते हैं। चार हज़ार की डिप्रेशन है, इतना ज़्यादा इसमें कुछ रहता नहीं है। बाकी सौ अंकों की दोस्तों इसके लिए लिखित परीक्षा होती है। तो अब बात करें दोस्तों कि अब आपको दिखाता हूँ इसकी जो सैलरी स्लिप है उसके बारे में। तो ये देखो दोस्तों अच्छी अच्छी जगह है, देखिए नगर पालिका में है और भी अच्छी अच्छी जगह है, यहाँ आपको जॉब करने का मौका मिलेगा इसमें। तो ये है दोस्तों सैलरी स्लिप, एक हमारे बड़े भाई हैं तो उन्होंने मुझे ये बताया, मैंने उनसे जानकारी ली। तो क्योंकि बहुत साल से वो इसमें है, तो पिछली बार इससे पहले जो 2018 वाली जो भर्ती हुई थी, 28 अक्टूबर को जो पेपर हुआ था उस वाली में है। तो बेसिक पे दोस्तों कितनी है, तो इक्कीस सात सौ है। डीए दोस्तों जो मिल रहा है ये छः हज़ार छिहत्तर। अब दोस्तों ये पहले का है अट्ठाईस प्रतिशत के हिसाब से दोस्तों ये डीए यहाँ पर है। अब दोस्तों हो गया है इकतीस प्रतिशत, तो लगभग दोस्तों इसमें आप छः सौ रुपये आप और जोड़ सकते हैं। और इसके अलावा एच आर ए कितना मिलता है, तो एच आर ए दोस्तों जो हाउस रेंट अलाउंस है वो आपको दोस्तों बाईस सौ रुपये मिलेगा अगर आपकी जॉब लग जाती है इसमें। हिल अलाउंस कितना मिलता है, तो दो सौ रुपये दोस्तों ये आपको मिलते हैं। और ड्रेस अलाउंस दोस्तों ये सौ रुपये आपको ये मिलते हैं। तो टोटल दोस्तों जो सैलरी बनती है ये बनती है तीस हज़ार दो सौ छिहत्तर रुपये। बाकी इकतीस प्रतिशत जो मैंने आपको बताया कि डीए छः सौ रुपये आप जोड़ सकते हैं दोस्तों, ये हो जाएगा लगभग कितना, इकतीस हज़ार आप मान सकते हैं। और ये दोस्तों जो डीए होता है, जो डीएनएस अलाउंस होता है, ये जनवरी में बढ़ता है एक तो, और एक बढ़ता है जुलाई में। तो साल में दोस्तों दो बार ये बढ़ता है। और जब तक आप दोस्तों ज्वाइन करेंगे, अभी तो रिजल्ट आना बाकी है और उसके बाद टाइपिंग टेस्ट होगी, जब तक आप ज्वाइन करेंगे दोस्तों लगभग कि आप तैंतीस हज़ार के आसपास तक पहुंच जाएंगे। तो शुरुआत में आपको दोस्तों इतनी सैलरी मिलने वाली है कनिष्ठ सहायक में जाने के बाद। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी, बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। Thank you friend, thank you so much.